पहले क्या था, जैसे चार पाँच साल पहले हम बोलते थे कि बेटा एनसीईआरटी पढ़ लो, हो जाएगा। बच्चे कमेंट करते थे, अच्छा एनसीईआरटी सिलेक्शन होता तो सब नहीं सेलेक्ट हो जाते। कई बार लोग हमसे पूछते भी कि सर चालीस हो गया, आपका मन नहीं हुआ। तो वो वही बात है ना कि आप जो चालीस साल से सपना देख रहे थे कि काश ऐसा हो इंसान, इंसान जिस बैकग्राउंड से आता है, भूखे को सब भूखे लगते हैं। तो मुझे आज भी लगता है कि जो बच्चा गांव का है, गरीब है, जिसके पास साधन नहीं है, उनकी अगर हम लोग हेल्प करें तो मुझे एक बच्चा मिल गया, मुझे पचास रुपए मिलता मिलते थे, मैं उसको साइकिल से पढ़ाने जाता था। I want to I want to teach, I want to guide the student till my last day.
कर लिया बच्चों इतने पेरेंट्स हैं जिनके बच्चे आपके यहाँ से पास आउट हो चुके हैं, पेरेंट्स पास आउट हो चुके हैं और I guess अभी भी उनकी एक जनरेशन क्लासेस ले ही रही होगी।
<laughs> तो गांव के बच्चे को कम से कम तीन साल लग जाता नीट में कि रियल स्टोरी है। जब हौसला बना लिया ऊंची उड़ान का, फिर सोचना फिजूल है कद आसमान का। ये मेरा बेटा मिशन है, मेरा उद्देश्य है, मेरा लक्ष्य है, मेरा सपना है, और मुझे अपने बचे हुए जीवन को इसी पुण्य काम में लगाना।
पहले से अब डॉक्टर बनना आसान हो गया। Hello everyone, this is Sneha and welcome back to our podcast series Kakadev Factory. Yes, today I'm having a guest with us जिसके जिनके बारे में ना मैं आपको इंट्रोडक्शन देना ज़रूरी समझती हूँ और मुझे लगता है कि उनके कंट्रीब्यूशन को मैं आपके सामने डिस्क्राइब भी नहीं कर सकती। Yes, if we are talking about the first, oldest and largest classes in Kakadev in NEET, yes, you are getting right. We are talking about New Light classes. We are having sp Singh sir from New Light Classes. Sir, सबसे पहले तो मैं आपको thank you बोलना चाहूँगी कि आपने मुझे ये मौका दिया कि मैं आपके साथ बैठ के आज बात कर पा रही हूँ, आपसे पर्सनली इंटरेक्ट कर पा रही हूँ। So thank you so much for coming in this podcast.
Thank you so much Sneha, अ, मुझे भी अच्छा लग रहा है आप सबसे बात करके, और सबसे अच्छा ये लग रहा है कि काकादेव में भी इस तरह का सिस्टम डेवलप हो रहा है। तो thank you so much.
Sir, Kakadev में अगर हम इस सिस्टम की बात कर रहे हैं तो मुझे लग रहा है कि एजुकेशन सिस्टम तो सारा आपने डेवलप कर दिया है और अभी से नहीं, बहुत पहले से डेवलप कर दिया है। अगर हम आपने जो यहाँ पे क्लासेस, स्टडीज और डॉक्टर्स की जर्नी स्टार्ट की है तो वो तो बहुत पहले से शुरू हो चुकी है, फोर्टी इयर्स बिफोर।
लेकिन आपको ये पता है ना कि हर समय की एक डिमांड होती है। जब हम लोगों ने शुरू किया था तब इसकी डिमांड नहीं थी, लेकिन आज इस चीज़ की बहुत ज़्यादा डिमांड है कि हर बच्चे तक अपनी बात पहुंचा पाए।
क्योंकि हम लोगों ने पहले जो काम किया था, हम लोगों की बात एक क्लासरूम तक सीमित होती थी, लेकिन आप लोगों के माध्यम से ये बात बहुत सारे बच्चों तक पहुंचेगी।
एग्जैक्टली सर, हमारा अभी का तो मोटिव यही है कि जो बच्चे अभी भी आप तक नहीं पहुंच पा रहे हैं और हर जगह से आपके नाम सुन सुन के आ रहे हैं कि कहीं से उन्हें आपसे बात करने का चांस मिल जाए, कोई आपसे कनेक्ट करने का चांस मिल जाए, तो हम इस तरह की चीज़ें उन तक पहुंचा पाएँ ताकि वो आपसे बात कर पाएँ या आपसे जो टिप्स लेना चाहते हैं वो उन्हें मिल पाएँ। तो सर, जैसा अभी आपने बताया कि हर टाइम की एक नीड होती है और हर जनरेशन के बच्चों की और कंपटीशन में बहुत सारे चेंजेस आते रहते हैं, तो ये जो जर्नी चल रही है लास्ट फोर्टी इयर्स से, ये तो कांस्टेंट आपके साथ ही चलती आ रही है, तो उसमें क्या बदलाव आ रहे हैं और आपको क्या लगता है कि उसमें कितने चेंजेस हुए हैं?
चालीस साल, चालीस साल में तो इंसान चेंज हो जाता है।
Forty years sir, it's it's a age I guess.
आ, Sneha ji, चालीस साल में एक चीज़ तो हुई है सबसे इम्पॉर्टेंट कि ट्रांसपेरेंसी बहुत बढ़ गई है। पहले क्या होता था, हमें लगता है कि इस एजुकेशन सिस्टम पे इतना ध्यान नहीं था, जो भी गवर्निंग बॉडी है, लेकिन अब बहुत ज़्यादा ध्यान है। मुझे याद है कि आप जैसे बच्चे जब पेपर देते थे तो एमबीबीएस में सेलेक्ट होने के लिए उनको दस फॉर्म भरने थे, C P M T, C B S C, B H U, F M C, AIIMS. घर के लोग पर्टिकुलर अगर लड़की तो परेशान हो जाते थे, कोई दिल्ली लेके जा रहा है, कोई बनारस लेके जा रहा है, कोई कलकत्ता लेके जा रहा है पेपर दिलाने। और हम लोग को भी बड़ा कंफ्यूजन होता था कि किस के बी एच यू के हिसाब से पढ़ाएं, एफ एम सी के हिसाब से पढ़ाएं। दूसरा, सिलेबस भी बहुत ज़्यादा डिफाइंड नहीं था। तो अब क्या हो गया है कि एक तो सिलेबस डिफाइंड हो गया कि एनसीईआरटी से ही आना है, और दूसरा जितने भी कॉलेजेज हैं उनके लिए सिर्फ एक टेस्ट हो गया, सिर्फ एक टेस्ट।
तो सर क्या, क्या ये कह सकते हैं कि पहले से अब डॉक्टर बनना आसान हो गया?
बहुत आसान हो गया है। नंबर ऑफ सीट बढ़ गई है, एक एग्जाम देना है। अब दूसरे लोग कह सकते हैं कि बाकी तो बहुत सारे इम्तिहान होते तो चांस मिलता था, अब एक इम्तिहान में कैसा होगा। दूसरी प्रॉब्लम क्या होती थी काउंसलिंग में कि एक बच्चा दस जगह क्वालिफाई करके उसने दस जगह की सीट कैप्चर कर ली, अब एक बच्चे को एक ही सीट मिल रही है।
हम्म हम्म।
दूसरी बात, पूरे नेशनल लेवल पे एक ही कंपटीशन हो रहा है, सबको नीट देना है।
सर सिर्फ प्रोसेस ही आसान हुआ है या कंपटीशन भी कुछ आसान हुआ है?
देखिए, प्रोसेस तो आसान हुआ है, अब कंपटीशन तो ये कि जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ेगी कंपटीशन तो उस हिसाब से बढ़ेगा। लेकिन वो है ना, रामायण की एक लाइन है कि जस जस सुरसा बदन बढ़ावा ता सुदून कपि रूप दिखावा, है ना। तो ये भी हो रहा है कि सीटें भी बढ़ रही है। जैसे हम लोग यूपी की बात करें तो मुश्किल से थाउजेंड सीट होती थी, आज जो है बहुत ज़्यादा सीट हो रही है। सरकार ये कोशिश कर रही है कि जितने ज़िले, हर ज़िले में मेडिकल कॉलेज खुल जाए।
हम्म
तो अगर कंपटीशन है तो सरकार सतत कॉन्टिन्यूअस प्रयास भी कर रही है, ट्रांसपेरेंसी की भी, एक जैसा सिलेबस करने की भी, बच्चों को कोई दिक्कत ना हो उसकी भी। तो मेरे तो जीवन का 40 साल के अनुभव के बाद मुझे लगता है this is golden era for me. और मेरा जो सपना था कि नीट ऐसा हो, पेपर ऐसा हो, सीटें ऐसी हो, ट्रांसपेरेंसी इतनी हो, बच्चे को सब कुछ पता हो, वो सब हो गया। कई बार लोग हमसे पूछते भी कि सर 40 साल हो गया, आपका मन नहीं हुआ। तो वो वही बात है ना कि आप जो 40 साल से सपना देख रहे थे कि काश ऐसा हो इम्तिहान, वैसा होने लगा।
ये सब मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि 40 साल हो गए और तब भी आप बच्चों को पढ़ा रहे थे, अभी भी आप बच्चों को वही पढ़ा रहे हैं या कुछ मतलब आपका मन क्यों नहीं उब रहा है? 40 सालों से पढ़ाते पढ़ाते क्यों, कुछ तो चेंजेस आपको लगने चाहिए ना कि मैं कुछ चेंज करूँ और अब मैं अपना थोड़ा सा और बिल्ड करूँ, मैं नहीं पढ़ाऊँ, ऐसा कुछ भी नहीं लगा आपको लास्ट 40 इयर्स में कि अब मैं यंगस्टर्स को चांस दे दूँ?
अच्छा, आप एक चीज बताओ, यंगस्टर्स को चांस शायद दिया मैंने, बहुत सारे हमारे बच्चे हैं जो हमारे स्टूडेंट थे, पढ़ा रहे हैं, बहुत अच्छा पढ़ा रहे हैं, लेकिन उनको भी तो डायरेक्शन की जरूरत है ना। तो मेरा जो सेकेंड फेज होने वाला है, फ्यूचर प्लान जो होने वाला है, I will train the teachers, और अभी भी ये करता हूँ।
हम्म।
आपने कहा 40 साल में मन नहीं उबा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है आपका। ये बताइए, आपको कोई बहुत अच्छा लगे तो उससे मन उबेगा?
नहीं सही है, तो मुझे लगता है कि काम ऐसा हो जाएगा ना, फिर वो बढ़ता जाएगा टाइम के साथ अफेक्शन।
आपने नहीं देखा कि किसी से बात करके 10 मिनट मूड खराब हो जाता है और किसी से बात 4 घंटे करो तब भी लगता है कि बहुत जल्दी समय बीत गया। तो इट इज ऑल अबाउट कि क्या चीज़ आपको अच्छी लगती है। कोर्स वही है लेकिन बच्चे बदलते हैं। दूसरी बात क्या है कि जो उनके माँ बाप का सपना होता है, जब वो पूरा होता है ना, तो उनके चेहरे पे जो खुशी होती है, बच्चों के चेहरे पे जो खुशी होती है, उसका ठिकाना नहीं होता। और ये मेरा बड़ा वीक पॉइंट है। एक मैं डिस्क्लोजर दे दूं आपको कि जब बच्चा पैदा होता है तब से लेके बच्चे भूल सकते हैं, लेकिन माँ बाप का एक ड्रीम होता है उनके लिए, तो इनबिल्ट है, उनको भी सारा उन्हीं का है। जैसे आप चलो चोट लग जाए, हाय मम्मी, और ज्यादा चोट लगे हाय पापा, वहां हाय दोस्त हाय मित्र नहीं आता कभी, देखिएगा, होता कि नहीं होता है। तो ये मेरे अनकॉन्शियस माइंड में फीड है।
तो मुझे लगता है कि जब कोई बच्चा सफल होता है तो जो खुशी माँ बाप को हो सकती है वो किसी को नहीं होती। उनका सपना सालों का सपना है। इस बार हमने कार्डिया में डिसाइड किया है कि सम्मान करेंगे उनके माँ बाप का, क्योंकि उनके सिलेक्शन में आज हम लोग कुछ भी कह लें कि मैंने पढ़ा दिया, सेलेक्ट हुआ बच्चा,
That's a very good. हम्म।
सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूशन पेरेंट्स का है। पता नहीं अपना पेट काट के कर्ज लेके कैसे कैसे बच्चों को पढ़ा रहे हैं। अच्छा, होता क्या है ना, जो नाली का जो कीड़ा होता है ना, समझ लीजिए, तो मेरा ये कि इंसान जिस बैकग्राउंड से आता है, भूखे को सब भूखे लगते हैं। तो मुझे आज भी लगता है कि जो बच्चा गांव का है, गरीब है, जिसके पास साधन नहीं है, उनकी अगर हम लोग हेल्प करें तो इससे अच्छा कुछ नहीं है। और शायद वो हेल्प अभी नहीं पूरी हो पाई, इसीलिए भगवान ने शायद हमें मौका दिया है। और मेरा तो मानना है स्नेहा जी कि भगवान ने हर व्यक्ति को किसी पर्पज के लिए भेजा है इस दुनिया के लिए। नहीं, हम आप नहीं हो सकते, आप हम नहीं हो सकते, कोई बराबरी नहीं हो सकती। हमारे आंख की हाथ की जब पांच उंगली बराबर नहीं है तो कैसे सब बराबर हो। तो आपको जो काम मिला उसको शिद्दत से करिए। और बच्चों से हमें क्या नहीं मिला, शुरू किया, पैसा मिला, नाम मिला, इज्जत मिली, पेरेंट्स का प्यार मिला। इस चालीस साल की जर्नी में बहुत अप्स डाउन हुए, मेरी पर्सनल।
सर हमने स्टार्ट इसका कैसे किया? जैसे कि अभी हम अगर काकादेव कानपुर में बात करें तो I guess we are having two centres, हमारे दो सेंटर हो गए। तो हमने स्टार्ट कब कैसे किया था, तब क्या टीम थी हमारी, हमने कैसे क्या हुआ था?
कभी कभी कुछ टीम नहीं थी, कुछ सोच के नहीं किया। मैं आया यहाँ पे 1979 में, ठीक, तो मुझे एक बच्चा मिल गया, मुझे पचास रुपये मिलता मिलते थे, मैं उसको साइकिल से पढ़ाने जाता था। तो पचास रुपये सेवेंटी नाइन में बहुत होते थे। तब मुझे याद है मैं पाँच रुपये बैंक में जमा करने जाता था, सेंट्रल बैंक है डिप्टी बड़ा, मुझे याद है, पासबुक आज भी मेरे पास है। फिर हमने सोचा एक बच्चे को और पढ़ा ले, तो एक बच्चे को और पढ़ाया, पचास रुपये और मिल गए।
हम्म।
तो फिर क्या होता था, जब मेरा खुद का इम्तिहान होता था बीएससी का, तो मैं दो महीने नहीं पढ़ाता था। अच्छा, उन दिनों बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी बताया आपको। एक बच्ची थी, उसने कहा कि सर आपका इम्तिहान है, मेरा भी तो है। तो मेरा तीन से छः पेपर था, मैं उसको दो बजे पढ़ाने के बाद, तो सही है बेटा।
हम्म। हम्म।
तो मैं थोड़ा सा अपनी हर चीज़ के लिए बहुत बजे से हूँ। जैसे मैंने कानपुर आया, जिस कॉलेज में गए पीपीएन में, मैंने वहीं बीएससी किया, एमएससी किया, पीएचडी की, नेट क्वालिफाई, वहीं प्रोफेसर हो गए।
हम्म।
फिर बाद में कोचिंग में चाहे जितना हुआ, मैंने कहा नहीं, उसने मुझे वहां से रोजी रोटी मिली, उसको नहीं छोड़ता। उसी तरह से बच्चों का भी था। तो हुआ क्या कि बच्चों का इतना प्यार मिला कि मैं उतना प्यार डिजर्व नहीं करता था। तो मुझे लगा इससे अच्छा तो कुछ काम ही नहीं होगा। अच्छा, आप आप बताओ, जैसे आप किसी घर में चले जाओ, खूब बोले वो, बाद में आप कहोगे क्या बकबक कर रहे हैं, इनकी बकबक कौन सुने। हम लोगों की एज में तो और ज़्यादा हो जाता है रिटायरमेंट के बाद। तो बच्चे बकबक सुनते हैं, पैसा भी देते हैं, इज्जत भी देते हैं, माँ बाप सम्मान भी करते हैं, और क्या चाहिए आपको?
सर वो इज्जत आपने अर्न करी है बच्चों से।
I want to, I want to teach, I want to guide the student till my last breath. This is my mission. और खास तौर से वो बच्चा जो मेरी कंडीशन में, जो बचपन में मेरी कंडीशन थी, उस कंडीशन में जो बच्चा है उसके लिए मैं बहुत कुछ करना चाहता हूँ। अब कितना कर पा रहा हूँ ये बात दूसरी है, क्योंकि बहुत दिल से बोलूँ तो वो बच्चे मेरे लिए भगवान की तरह है। जहां भी मुसीबत आई वहां खड़े खड़े, मतलब उनके माँ बाप। तो हमें लगता है आपके क्वेश्चन के जवाब मिल गया होगा, क्योंकि हम जो भी बोलेंगे इंटरव्यू में, जो भी बोलेंगे दिल से बोलेंगे।
डेफिनेटली सर, मुझे लगता है कि बच्चे भी अ, नहीं सर, मुझे लगता है जो भी आपने बोला उससे मुझसे ज़्यादा बच्चे और बच्चों के पेरेंट्स कनेक्ट कर रहे होंगे, because वो आपको बहुत बेहतर जानते हैं जितना हम आपके बारे में जानते हैं। आप जनरेशन सर्व कर रहे हैं। अभी हमारी जो ऑडियंस है उनमें कितने पेरेंट्स हैं जिनके बच्चे आपके यहाँ से पास आउट हो चुके हैं, पेरेंट्स पास आउट हो चुके हैं और I guess अभी भी उनकी एक जनरेशन क्लासेस ले ही रही होगी।
<laughs>
So they can connect more than me. और सर जैसा आपने मुझे बताया कि आप जो बच्चे ग्रामीण से आते हैं, गांव से आते हैं, उनसे बहुत ज़्यादा आपका लगाव है या आप उनको बहुत ज़्यादा हेल्प आउट करना चाहते हैं, और उसका रीज़न भी आपने बताया कि समवेयर वो आपके पास स्टोरीज से मैच करती है और आप चाहते हैं कि उनको हेल्प करें जिनको ज़रूरत है। तो उसको लेके अभी आपका क्या है?
आप हेल्प, आप हेल्प किसको करोगे? जिसको हेल्प की नीड है, जो बहुत बड़ा आपके हेल्प की नीड ही नहीं उसको।
सर अगर हम स्कॉलरशिप की बात करते हैं तो मुझे लगता है कि बहुत ही कोई होगा रेयर जो ये सोचता होगा कि मुझे स्कॉलरशिप की नीड नहीं है तो मैं नहीं फिल करूँ। तो everyone is stand there कि मुझे स्कॉलरशिप तो चाहिए, अगर कोई प्रोग्राम है तो हमें चाहिए। तो गांव के बच्चों के लिए आप कैसे उस चीज़ को करेंगे या कैसे आपने उसको मेंटेन किया है कि इस तरीके से हम गांव के बच्चों को हेल्प कर पाएंगे या सिर्फ उनको हेल्प कर पाएंगे जिनको नीड है?
देखिए, गांव के बच्चों का मतलब वो बच्चे जिनमें सच में आ, हम समझ लेते हैं वो सेलेक्ट हो सकते हैं, है ना। तो उसके लिए तो क्या है कि एक तो क्या है ना, गांव का इंसान बहुत इमोशनल होता है, बहुत इमोशनल होता है। जैसे मैं भी था ना, तो जब गांव से आया तो लखनऊ चार बाग में उतरा, अब वहाँ बड़ी बड़ी बच्चे की फोटो एक मैगजीन में कि मैंने ये टॉप किया। अब मैं मैगजीन सीने से लगाए, अरे बाद में मुझे समझ में आया ये क्या खेल है भाई, ये तो बच्चे ने लिखा ही तो लिखवाया गया है। अब वो गांव का बच्चा भाग रहा है। तो गांव के बच्चे को कम से कम तीन साल लग जाता नीट में कि रियल स्टोरी क्या है।
हम्म।
What is real story, selection होता कैसे है? और इसीलिए मैं इस चैनल के माध्यम से और बच्चों से भी कहना चाहूंगा, मेरी बात कभी भी उस बच्चे को नहीं समझ में आती जो पहली बार नीट दे रहा है, लेकिन मेरी बात उस बच्चे को बिल्कुल समझ में आती है जो नीट तीन चार बार दे चुका होता है।
वो उस चीज़ से गो थ्रू हो चुका होता है, उसे एक स्टोरी समझ आ जाती है।
उसको तब समझ में आता है, नहीं सिंह सर, हाँ पहले क्या था, जैसे चार पांच साल पहले हम बोलते थे कि बेटा एनसीईआरटी पढ़ लो हो जाएगा, बच्चे कमेंट करते थे अच्छा एनसीईआरटी सिलेक्शन होता तो सब नहीं सेलेक्ट हो जाते हैं। और हर बच्चा, वो तो निखिल सर आपके होने, मैं निखिल सर को बोलूंगा कि एक आप लोग इंटरव्यू जरूर करिएगा जब बच्चा नीट का पेपर दे के निकले। आपको नाइन्टी परसेंट बच्चा ये कहते हुए मिलेगा पता नहीं क्या क्या पढ़ते रहे, पेपर आया सब एनसीईआरटी से। क्योंकि मैंने पहले भी एक इंटरव्यू बोला था कि अब मीडिया का इतना प्रभुत्व है, सूचना का अधिकार है, सब ट्रांसपेरेंसी है, कोई फ्री नहीं है कि कुछ भी पूछ ले, हर चीज का एक सिलेबस डिफाइंड है, किसी के हाथ में कुछ भी नहीं है। और जहां तक इस सरकार की बात है, ये सरकार यंग लोगों के लिए बहुत काम कर रही है। उनको पता है देश के भविष्य है बच्चे, उनको डिप्रेशन ना हो, वो सुसाइड ना करे, पेपर को नॉर्मल रखा जाए। मतलब सरकार ये चाहती है कि जो गांव का गरीब बच्चा वो बिना कोचिंग के भी सेलेक्ट हो जाए एनसीईआरटी पढ़ के। आजकल तो यूट्यूब पे आप लोग देख लो बहुत ज्यादा मैटर भी है।
हम्म।
तो ऐसे सारे बच्चों को हम बोलना चाहते हैं बच्चों कि अगर तुम साधन विहीन हो, तुम्हारे पास साधन नहीं है, तो समझ लो तुम बहुत अच्छे हो, क्योंकि एक टाइम पे फोकस करोगे, है ना। और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करना, मैं इस चैनल का कमेंट खुद देखूंगा और नंबर दोगे तो तुमसे बात भी करूंगा और कोशिश करके तुम्हारे पास पहुंचूंगा भी। क्योंकि बेटा जब हौसला बना लिया ऊंची उड़ान का, फिर सोचना फिजूल है कद आसमान का। ये मेरा बेटा मिशन है, मेरा उद्देश्य है, मेरा लक्ष्य है, मेरा सपना है, और मुझे अपने बचे हुए जीवन को इसी पुण्य काम में लगाना है। लेकिन हाँ, बस आप सबके अंदर आग चाहिए, दिखना चाहिए कि आप करना चाहते हो। हमें लगता हमने अपनी पूरी बात कर ली। और कोई सवाल है आपका?
हाँ सर, एक और चीज़ है मेरी, जैसे अभी आपने मुझे बोला कि जब स्टूडेंट आता है और वो कोई भी मैगजीन और न्यूज़पेपर लेता है, एडवर्टीजमेंट में पड़ जाता है और वहाँ से भ्रमित हो जाता है या फिर जो भी उस अपना एक सिनेरियो मेंटेन कर लेता है, तो हम मार्केटिंग क्यों नहीं करते? आई I mean mean, आप मार्केटिंग क्यों नहीं करते अपनी क्लासेस को लेके या कुछ ऐसा जो स्टूडेंट्स तक एक राइट मैसेज पहुंचे?
अच्छा, आपको ये पता है ना आजकल बड़े-बड़े मल्टीनेशनल्स आ गए, बहुत बड़े-बड़े, बहुत पैसा उनके पास। हम तो एक गरीब टीचर देखिए, आप ये देखिए, आप, आप नहीं, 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 आप ये देखिए, ये कुर्ता पैजामा तो एक गरीब कोचिंग है, पैसा है नहीं।
हमें ये भी पता है कि आपको बहुत सारे कॉर्पोरेट्स ने अ, <laughs>
और दूसरी बात, बच्चों का दिया हुआ मेहनत का पैसा केवल उनके ऊपर खर्च होना चाहिए। इसलिए स्नेहा जी, मेरा ये चैलेंज है आपको, आप देखिएगा जितने टेस्ट न्यू लाइट में होते हैं,
हम्म।
आप देखिएगा उतने टेस्ट कहाँ होते हैं, हो ही नहीं सकते।
मुझे तो लगता है सर न्यू लाइट की जो टेस्ट सीरीज है, जो आपकी टेस्ट सीरीज है वो सिर्फ न्यू लाइट में ही नहीं, I guess thirty plus institutions हैं यहाँ पे काकादेव में जो उस सीरीज को यूज करते हैं। मतलब बच्चा कोचिंग कहीं भी कर रहा हो पर सीरीज तो आप ही की दे रहा है।
मैं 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 आ, मैं आपकी जानकारी को थोड़ा और बढ़ा दूं, मेरा चैनल विजिट करिएगा। इंडिया का कोई ऐसा स्टेट नहीं है जहां से बच्चे न दे रहा हूं।
एग्जैक्टली, मतलब
त्रिपुरा से लेके अंडमान निकोबार तक बच्चे दे रहे हैं। और दूसरी बात है कि ऑफलाइन भी हमारे तीस सेंटर पे हो रहे हैं। बहुत सारे सेंटर्स पे बच्चे देना चाह रहे हैं, हम लोग टेस्ट करा नहीं पा रहे। फिर बच्चों ने रिक्वेस्ट की, फिर हम पेपर बच्चों को कुरियर कर रहे हैं, क्योंकि इतने साल के, हाँ ऑनलाइन भी हो रहा है, कुरियर भी कर रहे हैं हम लोग।
बाहर के स्टेट्स के बच्चों को।
तो छोटी कोचिंग है, संसाधन कम है, बच्चों तक बहुत ज़्यादा नहीं पहुंच पा रहे हैं। और हम लोग की टेस्ट सीरीज की एक और खास बात है कि हम लोग पूरा पेपर भी एक्सप्लेन करते हैं यूट्यूब पर। एक और खास बात है, कोई गलती तो उसको एक्सेप्ट भी करते हैं। और इस चैनल के माध्यम से बोल दे बच्चों कि जहां तक बायो की बात है, रोज एक वीडियो बच्चों डाल रहे हैं, उसको जरूर देखिए, और पेपर उसके बाद नहीं आएगा। हमने एक बुकलेट लिखी क्विक रिवीजन की, क्योंकि एक चीज होता है ना, जैसे आप एक पूरा पेज पढ़ो
हम्म, हम्म।
तो आपको लगेगा इसमें, इस पेज में इस दो लाइन से सवाल बन सकता है। तो इतने साल में वो थोड़ा सा मुझे अनुभव हो गया कि क्या पूछा गया, क्या पूछा जा सकता है।
हम्म।
तो री नीट के पहले हमने बच्चों को बोला था कि पेपर में मिला लेना, 85 सवाल आएंगे आएंगे।
हम्म।
अब एक दो बच्चे तो कमेंट करते ही हैं निखिल जी, अरे सर री नीट हुआ, हमने 95 मिला दिया। तो बिना मरे स्वर्ग नहीं मिलता और अनुभव का कोई शॉर्टकट नहीं होता।
क्या बात है सर। सर जैसे अभी आपने कहा संसाधन वाली बात और कम बजट वाली बात, तो जितना हमें पता है बहुत सारे कॉर्पोरेट्स भी हैं जो आपको ऑफर कर रहे हैं और they want कि आप उनके साथ जुड़े, उनके साथ काम करें, और आपने अभी तक ऐसा कोई ऑफर एक्सेप्ट भी नहीं किया। आपके एक्सपीरियंस को देखते हुए, आपकी बच्चों के बीच जो एक फेम है और बच्चे आपके पीछे जैसे वो हैं कि हमें आपसे ही पढ़ना है, बहुत सारे लोग आपको अप्रोच कर रहे हैं, तो आप उनसे क्यों नहीं जुड़ रहे?
अप्रोच किया भी, फाइनल बात भी हो गई। एक दिन रात में कहानी बता रहे, यूट्यूब पे एक बच्चे ने कमेंट कर दिया, सर आप भी बिक गए, आप हम लोगों के गुरूर थे, आपने मेरा गुरूर तोड़ दिया।
हम्म,
I was very emotional. फिर हमने कहा भैया नहीं, बच्चों के साथ रहना। और जिस सिस्टम को इतना अच्छा देखिए स्नेहा जी, कोई मेरा मोटो कोई अंबानी बनने का था नहीं, ये था भाई काम हो जाए, घर में जो लोग उनका शादी ब्याह हो जाए, जो लोग हमारे साथ है उनका जीवन चल जाए।
साई इतना दीजिए जिसमें कुटुंब समय वाली बात है, वो हो जाता पूरा। अपने ही सिस्टम में, अपने बनाए हुए सिस्टम में हम कैसे ऐसा कर सकते थे कि कारपोरेट को रूल को हम किसी बच्चे की फीस कम करना चाहे तो नहीं कर सकते, हम तो जीते जी मर जाते।
हम्म।
तो मेरा बहुत अच्छा डिसीजन था जो मैंने मना किया। नहीं, दूसरा फेज भी था कि खूब पैसे मिल रहे थे, आराम से फाइव स्टार होटल में आराम करते, क्या करना था। तो संघर्ष का रास्ता चुना है और ये संघर्ष जारी रहेगा।
मुझे लगता है सर ये संघर्ष ही है।
और देखिए सर, देखिए स्नेहा जी, जो चीज, वो बात है ना कि हम उम्र में शोहरत में बढ़े कितना भी, लेकिन हम अपने बुजुर्गों से बड़े हो नहीं सकते। तो जो गुरुकुल पद्धति थी, बच्चे आते थे, राजा का बच्चा हो, प्रजा का बच्चा हो, गुरुजी लोग पढ़ाते थे। शुरुआत तो टीचिंग यहीं से हुई ना, ये बाद में कारपोरेट बना।
हम्म।
तो वो चीज तो समझ लीजिए खत्म हो नहीं सकती, वो तो रहेगी। जैसे हम लोग अपना इसमें पढ़ते हैं कि जीवन की उत्पत्ति में प्रोटीन का रोल था, प्रोटीन आज भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो गुरुकुल पद्धति तो कभी नहीं खत्म हो सकती। और बड़ा आनंद आता है, बच्चे अपनी चीजों को शेयर करता है, है ना। आप वैसे ही लगता है जैसे माँ बाप को छोटा बच्चा बड़ा होते लगता है, लायक होते, वैसे मुझे भी लगता है। और दो चीजों में बड़ी खुशी होती है दो लोगों से हारने, वैसे हार बहुत खराब चीज है। एक अपना बेटा और एक अपना शिष्य। बेटा बाप से आगे निकल जाए और शिष्य गुरु से आगे निकल जाए, तो दोनों, दोनों से हारने में मजा आता है, दोनों की खुशी का। बेसिकली इमोशंस तो होनी चाहिए ना। एक लड़की लड़का खूब दुखी होके आ रहा है, लोग उसको सुना रहे हैं, ताने मार रहे हैं। जब बच्चा सेलेक्ट होता, खुश होके आता है, तो उससे जो खुशी मिलती है ना, वो हम नहीं बोल सकते, नहीं बता सकते। और अभी ये शुरुआत है, आ, आप NEET 2021, 22, 23 देखिए, 24 में बहुत बड़ा कमाल करने वाले हैं। और मेरी कोशिश ये जरा भी नहीं होती कि एक बच्चा टॉप करे, क्योंकि जब एक बच्चा टॉप करता है तो एक घर में खुशी होती है, और जब हजार बच्चे सेलेक्ट होते हैं तो हजार घर में खुशी होती है। क्योंकि मेरा मिशन वो है ही नहीं। क्या कर लोगे भाई? हम कहीं बोल रहे थे कि भाई शरीर का वजन ज्यादा हो जाए और पैसे का वजन ज्यादा हो जाए, दोनों डेंजरस होते हैं। तभी तो कहते हैं मैं एक्सरसाइज करता हूं, मेरा वेट कांस्टेंट है। हाँ, तो कम भी ना हो, काम भी चले, बस ठीक है। और बच्चे इतना कर ही देते हैं।
सर 24 में हमारी फ्यूचर प्लानिंग्स क्या हैं?
एक और मेरा एक, एक और मेरा प्लान है, मैं बीच में रोक रहा हूँ कि हमारे जितने बच्चे डॉक्टर बन गए वो खुद कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं गरीब बच्चों के लिए। तो एक बहुत बड़ी फौज हमने तैयार कर दी है जो उसी कंडीशन से आए थे और उन कंडीशन के बच्चों को हेल्प करना चाह रहे हैं।
फ्यूचर प्लान ये है, गली गली में, घर घर में, गांव गांव में जाके अपने लोगों को भेज के जो भी बेटा बेटी डॉक्टर बनना चाहता है उसके लिए जो भी कर सकते हैं वो सब करेंगे। क्योंकि जब मैं उस स्थिति, परिस्थिति, कंडीशन में था तो मुझे बड़ी एक्सपेक्टेशन होती थी लोगों से कि कोई हेल्प कर दे। शायद भगवान ने ये सोचा हो, यार तुम्हें चलो बनाते हैं, तुम जरा करके दिखाओ। ये मिशन है मेरा। मिशन रिजल्ट होता है। मेरा मिशन ये बिल्कुल नहीं है कि बहुत अच्छी कोचिंग बना ले, बात कारपोरेट बना ले। एक चीज और बता दे स्नेहा जी, और ध्यान सुनिएगा, नीट एक जंग है, एक युद्ध है। हम योद्धा तैयार कर रहे हैं, तो हमें योद्धा भी उसी कंडीशन के लिए तैयार करना चाहिए जिस कंडीशन में युद्ध होता है। अगर कारगिल में हमारे सैनिक को युद्ध करने जाना है तो उसको ठंड की प्रैक्टिस करानी पड़ेगी कि नहीं?
बिल्कुल।
आप हमको ये बताइए कि नीट का टेस्ट किस एयर कंडीशन में होता है? अरे नीट का टेस्ट तो बिल्कुल नॉर्मल इंटर कॉलेज में होता है ना। तो कभी-कभी हम अपने टेस्ट में क्या करते हैं, एसी बंद करा देते हैं, पंखा बंद करा देते हैं, पसीने में रहो पेपर दो। क्यों? क्योंकि मेरा मिशन ये है कि बच्चा फाइनली जब मेरा युद्ध करने जाए तो उसी कंडीशन में जाए जो कंडीशन उसको मिल रही है। और आप आप आके देखिएगा हमारे एल टी फाइव में पसीना गिर रहा होता है, बच्चे पेपर करते हैं, बच्चा उफ नहीं करता। आप सही चीज बताइए तो। तो अभी तक नहीं बदले तो अब क्या बदलेंगे? ये मिशन कंटिन्यू रहेगा।
इस कॉर्पोरेट के कल्चर में जहाँ पे everyone is just thinking about earning, कैसे बढ़ना है, कैसे करना है, कैसे मार्केटिंग बढ़ानी है और कैसे से कैसे हमें और ग्रोथ करनी है, ऐसे दौर में कोई ये भी सोच रहा है कि हमें उन बच्चों के लिए करना है जो कुछ नहीं कर पा रहे, जो अभी ये तक नहीं सोच पा रहे कि हम घर से निकल के कहाँ जाएं, क्या करें, किस तरह से डॉक्टर बने। डॉक्टर बनना एक बहुत बड़ी चीज़ है, उन बच्चों के लिए ये सपना सोचना भी एक बहुत बड़ी चीज़ है जिन्हें इसका कोई आइडिया नहीं है। तो ऐसे में सर आप इतना बड़ा मिशन लेके आए हैं कि बच्चों के घर घर जाके उनको ये सारी चीज़ें बताने का सोच भी रहा है कोई आज, तो ये बहुत बड़ी बात है हमारे लिए।
Thank you Sneha. मैं अकेले चला, मैं अकेले ही चला था जानवे मंजिल, मगर लोग साथ आते गए और कारवां बनता गया। तो देखिए आप लोग भी जुड़ गए।
क्या बात है।
और लास्ट में बच्चों को एक मैसेज देना चाहेंगे, बच्चों खूब अच्छे से पढ़ो, क्या पता बगल में कोई बैठा तुमसे ज़्यादा पढ़ रहा हो। जुड़ जाओ बच्चों, कोई दिक्कत हो वीडियो में कमेंट करो, पूरी कोशिश करेंगे हम लोग हेल्प करने के लिए। तो thank you so much for this wonderful interview.
Thank you sir, thank you sir.
और आप लोगों ने इस काबिल समझा कि इंटरव्यू लिया, नहीं तो हम तो क्लासरूम तक ही सीमित थे। उम्मीद है फिर मुलाकात होगी।